नमस्कार दोस्तों, शान्ती ज्यान यूटूब चैनल में आपका दिल से स्वागत है। एक बार की बात है, एक भिख्षू हर दिन तथागत से कहता है कि मैंने तो मन को जीत लिया है। अब यहां मुझे विचलित नहीं कर सकता तो एक दिन गौतम बुध ने कहां ठीक है, तुम दक्षिन दिशा में भिख्षा मांगने जाओ, यही तुम्हारी आखिरी चुनौती है, फिर अगले दिन ही भिख्षू ने व्याकुल होकर कहां मुझसे बड़ी गलती हुई, लेकि भिख्षू ध्यान करना सीखते इसके साथ साथ गौतम बुध उन्हें भिख्षा मांगने भेजते ताकि भिख्षूं का एहम कमजोर हो और उनका व्यवहार विनम्र हो जाए, संग में आने के कुछ समय पश्चात, राजकुमार भी भिख्षा टन पर जाने लगा, शुरू शुरू में सब ठीक था लेकिन कुछ ही दिनों में घटना घटी जिस कारण राजकुमार विचलित हो गया और उसने भिख्षा टन पर जाने से मना कर दिया, भिख्षा टन का नियम था कि भिख्षू केवल दो घरों में भिख्षा मांगते और नहीं मिलती तो आश्रम शान्थ हो गया जैसे कुछ हुआ ही ना हो बिना प्रयास के आज भिख्षू बड़ा प्रसन्न था उसने लोटकर गौतम बुद्ध से कहां आज मुझे भिख्षा प्राप्त नहीं हुई लेकिन मेरा मन शान्थ है ना किसी, विचार ने मुझे परेशान किया गौतम बुद भिख्षू की सारी भावनाएं समझ रहे थे। मिलते ऐसा सोचते सोचते भिख्षू के मन में इच्छा हुई कि आज बढ़िया भोजन मिल जाए तभी भिख्षू सचेत हो गया कि यहां सब अतीत की स्मृतियां हैं और मैं केवल इन्हें देख रहा हूं। कदम आगे ले जाते हैं, चेतना का स्तर उपर उठाते हैं। तब तब मन इस प्रकार के खेल खेलता है जब हम मन को शांत करने लगते हैं। तब मन हमें बेचैन करने की पूरी कोशिश करता है। भिक्षु यह सोच कर बहुत खुश हुआ क्योंकि आज उसने आत्म चिंतन से मन के बारे में गहरी समझ और सूक्ष्म द्रिष्टी प्राप्त कर ली। भिक्षु ने आश्रम आकर गौतम बुद्ध को सारी बात बताई और कहा तथागत आज मुझे आपकी कृपा से सूक्ष्म द्रिष्टी प्राप्त हुई मन हमें बार-बार इच्छाओं में उलजाना चाता है। महल को देखकर मुझे भी पुराने सुखों का स्मरण हो आया लेकिन आज भी विचार मुझे च्छू नहीं पाए गौतम बुद्ध ने कहा अच्छी बात है कल नगर की दक्षन दिशा में जाना वहां एक हवेली है वहां मन और विचारों पर उपदेश देकर आना भिक्ष हुआ आज वह जल्दी जल्दी चल रहा था क्योंकि वह उपदेश देने जा रहा था पर दोस्तों इस बार की यात्रा भिक्षू पर भारी पढ़ने वाली थी कुछ ही देर में भिक्षू हवेली पहुचा और भिक्षा के लिए आवाज लगाई आवाज सुनकर एक ने भिक्षू को प्रणाम किया और कहां आईए पहले भोजन ग्रहन कीजिए भिक्षू ने भोजन किया फिर सोचा कि उपदेश देने से पहले थोड़ा आराम कर लेता तो अच्छा होता भिक्षू यह सब सोच ही रहा था इसी बीच युफ्ती ने कहा श्रीमान आपने यह सब सन्योग है यहां लोग भोजन के बाद आराम करते होंगे फिर भिक्षू आराम करने लेट गया और विचार करने लगा कि महिला कितनी समझदार है और इसकी सुन्दर्ता बेजोड है अगर मैं राचकुमार होता तो ऐसी ही स्त्री के साथ विवा करता भिक्षू के मन में ऐसे ही कुछ विचार चल रहे थे इतने में युवती फिर से आई और बोली अगर आप राचकुमार होते तो मुझे उपदेश कैसे रते भिक्षू जी आप तो मुझे उपदेश देने आये थे ना युवती का इतना कहते ही भिक्षू को सपष्ट हो गया कि युवती तो मन पढ़ सकती है भिक्षू घबरा गया और हाथ जोड़ कर पूछा क्या आप मेरा मन पढ़ सकती है युवती ने कहा क्षमा कीजिये ध्यान करते करते मेरा मन शान्त हो गया है इसलिए बड़ी आसानी से मुझे दूसरों के विचार अपने आप महसूस हो जाते हैं। उनकी भावनाएं समझा जाती हैं। जब भिक्षु ने सुना तो उसके पैरो तले जमीन सरक गई फिर बिना कुछ बोले भिक्षु ततकाल आश्रम की ओर चल पड़ा रास्ते में चलते हुए भिक्षु का दिमाग फटा जा रहा था। उसकी बेचेनी बढ़ गई थी भिक्षु खुद को कोसने लगा कि मेरे मन में यूवती के लिए ऐसे विचार क्यों आ रहे थे उसने मेरे बारे में क्या सोचा होगा अगर यह बात लोगों को पता चलेगी तो लोग भिक्षुओं और संग के बारे में क्या सोचेंगे आज भिक्षु बहुत लज्जत महसूस कर रहा था और वहां थोड़ी ही देर में आश्रम पहुच गया जब भिक्षु गौतम बुद्ध के सामने पहुचा तो तथागत ने देखा कि उसके चहरे की रौनक जा चुकी है दोनों कंधे जुके हुए थे भिक्षु ने बुद्ध से कहा अब मैं कभी भिक्षा के लिए नहीं जाओंगा तथागत ने कहा पहले आराम से बैठो फिर मुझे बताओ कि तुम्हारी चाल में इतनी थकान क्यों है आज तुम्हारे चेहरे पर तेज क की जगा गलानी की भावना क्यों है भिक्षु ने सारी बात बताई और कहा मैं सब कुछ जानते हुए भी महिला की सुन्दर्ता के बारे में और अन्य चीजों के बारे में सोच रहा था मैं मन से पूरी तरह हार गया अब मैं कभी उस दिशा में नहीं जा पाऊंगा मैंने ब कर्ष पर मत जाओ दूसरी बात ध्यान दो की कहीं तुम नकारात्मक विचारों के साथ अतिश्योक्ति करने वाले शब्दों का प्रयोग तो नहीं कर रहे जैसे मैं हमेशा हारता हूं जीवन में कुछ नहीं बचा मैं मन से पूरी तरह हार गया मेरे साथ कोई नहीं है क्योंकि ऐसा करने से मन अती भावुक और विचलित हो जाता है और नकारात्मक विचारों के चक्र में फसा रहता है तथागत के शब्दों से राचकुमार भिख्षू के मन को सांत्वना मिली भिख्षू ने पूछा अगर मैंने अपने मन को जीत लिया था तो फिर मन ने मुझे परेशान क्योंकि या गौतम बुध ने कहा सबसे पहले यह समझो की विचार पैदा कैसे होते हैं पहले बाहर कुछ हुआ फिर उस घटना के प्रती अंतर्मन ने प्रतिक्रिया की इस कारण शरीर में भावना या संसनी पैदा हुई फिर इस सेंसेशन या फीलिंग के प्रती तुम्हारे सचेत मन ने यानि कॉंशियस माइंड ने प्रतिक्रिया की इस आखिरी स्टेप को हम विचार कहते हैं भिक्षु ने पूछा हमको परेशान करने की विचारों में इतनी शक्ति आती कहा से हैं गौतम बुध कहते हैं कि हम खुद विचारो को यह शक्ति प्रदान करते हैं जब आप जजमेंट और सही गलत के टैग लगाकर विचारों को देखते हो तो उनके प्रती रियेक्ट करने लगते हो एक विचार के साथ अन्य विचार भी सोचने लगते हो जब तक आप खुद को जज करोगे तब तक मन आपको नीचा अगर आप अश्लील विचार महसूस कर रहे हो तो इसका मतलब है कि शरीर में एक भावना यानी सेंसेशन्स भी महसूस हो रहे हैं और फिर आप उसके बारे में सोच रहे हो या रियक्ट कर रहे हो और इसी बात में मन को शांत करने का तरीका छपा है हर विचार को देखना अगर इन्हें बिना जज्जमेंट के सही गलत का मतलब लगाएं सिर्फ देखा जाएं तो यह गायब भी हो जाती हैं तब मन के पीछे जो शांती है वो प्रकट होती है और उस शांती में एहसास होता है कि मन हमारा कुछ नहीं बिगार सकता हमारा अंतरमन कैसे ठीक होता है जज्जमेंट से अगर हम किसी भी इनसान या घटना या फिर अपने मन को बिना जज्जमेंट के देखते हैं तो मन के साथ-साथ अंतरमन अपने आप स्वस्त और शांत होने लगता है अगर तुमने मात्र यह देखा होता कि इस औरत के प्रतिविचार केवल मेरे अंतरमन के रियाक्शन के कारण है और यह मैं केवल देख रहा हूं मन में बहुत कुछ चल रहा है लेकिन मैं सांस के प्रति सचेत हूं मैं शरीर में होने वाली प्रतिक्रिया को देख रहा हूं तब भी तुम सचेत होकर द्रिश्टा भाव में लौट आते मन के पीछे जो शांती है व पार नहीं कर सकता हम हमेशा विचारों से अच्छूते हैं गौतम बुद्ध कहते हैं तुम याद रखो विचार तुमसे हैं तुम विचारों से नहीं तुम हमेशा ही अपने विचारों से शक्तिशाली हो अपने डरों और चिंताओं से शक्तिशाली हो अब तुम अगले साथ दिन युवती के घर भिक्षा मांगने जाओगे और ध्यान रखना अपने विचारों को जज मत करना अच्छे बुरे विचार केवल तुम्हारा द्वार खट-खटाते हैं। वह पूरी तरह शांत था। आज उसमें मैंने मन को जीत लिया है यह एंकार भी नहीं था आज उसने सही मायनों में मन को पार कर लिया था।